अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के कहकशां की किताब से दो चैप्टर। एक है चैप्टर नंबर थर्टी फोर जो कि एक गज़ल है, और दूसरा है चैप्टर नंबर थर्टी फाइव जो ये भी एक क्या है, गज़ल ही है। मतलब दोनों चैप्टर गज़ल है और इन दोनों गज़ल यानी कि इन दोनों चैप्टर के जो राइटर है, मुसन्निफ़, वो है wali dakni. याद रखिएगा क्या नाम है, wali dakni. ये wali dakni के नाम से क्यों मशहूर हो गए? क्योंकि देखिए ये दक्कन के मशहूर शायर थे, यानी कि दक्कन यानी कि दक्षिण दक्षिण भारत के मशहूर फेमस शायर थे ये, और इसीलिए wali dakni के नाम से मशहूर हो गए। और ये बहुत कदीम शायर थे। देखिए उर्दू के एक कदीम शायर यानी कि प्राचीन काल के शायर थे। ये कब कहाँ पैदा हुए, ठीक है, किस मतलब किस तरह में कहाँ कहाँ गए, ये कुछ भी नहीं मालूम है इनके बारे में। लेकिन जो रिसर्चर है वो मालूम किए हैं तो कुछ कुछ पता चला है इनके बारे में। लेकिन ये बहुत ही पुराने शायर हैं, बहुत पुराने। और इनके जब आप इनकी गज़ल को पढ़ेंगे या फिर ये जो भी शायरी लिखे हैं, मतलब जो भी गज़ल लिखे हैं, अगर आप लोग उसको पढ़ेंगे ना तो बहुत ही पुराना पुराना जो है ना उर्दू के लफ्ज़ का यूज़ किए हैं, जिसका अभी जो है ना वो लफ्ज़ जो है ना अभी बंद हो चुका है उर्दू में, ठीक है। बहुत ही पुराना पुराना लफ्ज़ों का यूज़ किए हैं। से हम लोग बोलते हैं ना उर्दू में, तो ये से के जगह सु यूज़ किए हैं, ठीक है। तो ये सारा चीज़ है ना पुराने उर्दू के लफ्ज़ों को यूज़ किए हैं, क्योंकि ये पुराने शायर थे, प्राचीन काल के शायर थे, ये याद रखना है। कहाँ ये इनको wali dakni, ये wali dakni के नाम से क्यों मशहूर हो गए? क्योंकि ये दक्कन के मशहूर शायर थे, याद रखिएगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग दो चैप्टर कंप्लीट करेंगे, चैप्टर नंबर थर्टी फोर और चैप्टर नंबर थर्टी सिक्स। दोनों गज़ल ही है और दो, गज़, दोनों गज़ल के राइटर जो है wali dakni, मतलब दोनों गज़ल के राइटर एक ही है, इसीलिए मैं आप लोगों को एक ही वीडियो में दोनों चैप्टर कंप्लीट करा रही हूँ। अब देखिए इसका जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें भी मैं आप लोगों को दो चैप्टर कंप्लीट कराऊंगी, चैप्टर नंबर थर्टी सिक्स और चैप्टर नंबर थर्टी सेवन, क्योंकि वो दोनों चैप्टर भी जो है ना गज़ल ही है और उन दोनों गज़ल के राइटर जो हैं वो एक ही हैं, रासिख अज़ीमाबादी। तो इसका नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें भी मैं आप लोगों को दो चैप्टर कंप्लीट कराऊंगी। और उसके बाद से अब आप लोगों के उर्दू के कहकशां बुक में कहाँ ज़्यादा चैप्टर है, अब आप लोगों का कहकशां बुक बहुत जल्द कंप्लीट हो जाएगा और छः सात पाँच छः चैप्टर है और, ठीक। इस चैप इन दोनों चैप्टर को आज पढ़ लेंगे ना तो और पाँच छः चैप्टर बचेगा, उसके बाद से आप लोग का उर्दू का कहकशां बुक जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। और फिर मैं आप लोग को स्टार्ट करूँगी चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा। उस मतलब जो मैं आप लोग को चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी, चैप्टर वन का पूरा निचोड़ निकाल कर जितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो सकता है उतना बनाकर निचोड़ निकाल कर जो है ना चैप्टर वाइज चैप्टर वन का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, फिर चैप्टर टू का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, इस तरह चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी ना तो वो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। और उस सीरीज़ के एक भी वीडियो को आप लोगों को देखना नहीं भूलना है, मतलब उसको एक एक भी वीडियो आप लोगों को मिस नहीं करना है। जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का मैं सीरीज़ चलाऊंगी वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जो मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराती हूँ। तो फिलहाल अभी आप लोग चैप्टर कंप्लीट कीजिए, पूरा दरख्शा का सॉरी पूरा कहकशां का बुक जब कंप्लीट हो जाएगा तब मैं चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी, ठीक। तो देखिए चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और समझते हैं सबसे पहले wali dakni के बारे में, यानी कि इन दोनों चैप्टर के जो मुसन्निफ़ है, राइटर, उनके बारे में समझ लेते हैं।
इनके बारे में इसलिए जानना ज़रूरी है ना क्योंकि इनके बारे में कुछ जानकारी मिली ही नहीं है। याद रखिए, इनके बारे में क्वेश्चन पूछता है wali dakni, राइटर से ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है। इनके बारे में ज़्यादा जो है ना जानकारी नहीं मिली है, लेकिन फिर भी इनके बारे में जानना ज़रूरी है क्योंकि ये उर्दू के एक कदीम शायर थे, प्राचीन काल के शायर थे, बहुत ही पुराने शायर, इसीलिए इनके बारे में जानना ज़रूरी है। तो देखिए wali dakni जो है ना वो शुमाल और जुनूब के दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं। शुमाल और जुनूब यानी कि उत्तर और दक्षिण। wali dakni कहाँ के मशहूर शायर हैं? तो दक्षिण भारत के एक मशहूर शायर थे, ठीक है। लेकिन ये शेर व शायरी को उत्तर की तरफ भी बढ़ाना शुरू कर दिए, फैलाना शुरू कर दिए। उत्तर उत्तरी भारत के लोगों को जो है ना ये शेर व शायरी की तरफ मुतवज्जा किए, उन लोगों को भी मोटिवेट किए कि तुम लोग भी शेर व शायरी करो, ठीक है। बहुत सारे उत्तरी भारत के लोगों को जो है ना ये शायर बनाए, ठीक। यानी कि wali dakni दक्षिण भारत में ये तो मशहूर थे, शेर व शायरी मशहूर किए थे, लेकिन शेर व शायरी को ये उत्तर की तरफ भी क्या कर दिए, फैला दिए। और इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, शुमाल और जुनूब, यानी कि उत्तर और दक्षिण का पुल तसव्वुर किया जाता है, यानी कि पुल की तरह ये दिखाई देते हैं, पुल की तरह है, ठीक। तो ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछता है, ठीक। आगे बढ़िए, गुजराती मुहक्किकीन के मुताबिक वली का पूरा नाम शाह वलीउल्लाह और जाय पैदाइश अहमदाबाद है और शेख नूरुद्दीन से तालीम हासिल की है। देखिए wali dakni के बारे में आप लोगों को बताइए, इनके बारे में तो कोई जानकारी नहीं मिली है क्योंकि बहुत पुराने शायर थे प्राचीन काल के, लेकिन फिर भी गुजराती मुहक्किकीन यानी कि गुजराती जो रिसर्चर हैं, गुजरात के जितने भी लोग जो रिसर्च करते हैं, रिसर्चर हैं, जांच पड़ताल करते हैं, तो उनसे मालूम चला है कि वली का पूरा नाम जो था वो था शाह वलीउल्लाह और उनकी जाय पैदाइश यानी कि जिस जगह पर पैदा हुए वो जगह का नाम है अहमदाबाद, ठीक। यानी कि वली का पूरा नाम शाह वलीउल्लाह और इनकी जाय पैदाइश अहमदाबाद है। ये किसके हिसाब से, गुजराती मुहक्किकीन यानी कि गुजराती रिसर्चर के हिसाब से मालूम चला कि ये अहमदाबाद में पैदा हुए और इनका पूरा नाम ये है, ठीक है। और उसके बाद से गुजराती रिसर्चर ही हम लोगों को बताएं कि शेख नूरुद्दीन जो है ना उनसे ये तालीम हासिल किए थे। wali dakni जो है ना शेख नूरुद्दीन से तालीम मतलब पढ़ाई लिखाई किए थे, टीचर हैं शेख नूरुद्दीन, याद रखिएगा wali dakni के टीचर शेख नूरुद्दीन, ठीक है। तो ये गुजराती जो रिसर्चर है ये सारा चीज़ हम लोग को बताए और ये भी बताए कि इनकी वफ़ात यानी कि मौत हो गई थी सत्रह सौ सात ईस्वी में, ठीक। पैदाइश कब हुई ये तो पता लगाना मुश्किल ही था कि इनकी पैदाइश कब हुई, लेकिन हाँ वफ़ात उनकी मृत्यु कब हुई ये पता लगाया गया तो गुजराती रिसर्चर जो है उनको मालूम चला कि इनकी इनकी जो मौत है वो सत्रह सौ सात में हो गई थी, ठीक है। और आगे देखिए हैदराबादी उलमा ने, जो हैदराबादी लोग थे उनसे मालूम किया गया तो वो लोग बताएं कि मतलब हैदराबादी हैदराबादी उलमा के मुताबिक वली का पूरा नाम सैयद वली मोहम्मद और जाय पैदाइश औरंगाबाद है, ठीक। हैदराबादी जितने भी लोग हैं जो रिसर्च करते हैं, ठीक है, उनसे मालूम किया गया तो वो लोग बताएं कि वली का नाम जो है ना पूरा नाम wali dakni का वो है सैयद वली मोहम्मद, याद रखिएगा। और जाय पैदाइश यानी कि जिस जगह पर ये पैदा हुए उस जगह का क्या नाम था, औरंगाबाद, यानी कि औरंगाबाद में ये पैदा हुए, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन पूछता है, पता है किस तरह कि गुजराती मुहक्किकीन के मुताबिक वली का पूरा नाम क्या है या फिर वली की जाय पैदाइश क्या है। ये ऑप्शन में या तो इस तरह अगर अगर, अगर पूछेगा कि वली का पूरा नाम क्या है गुजराती मुहक्किकीन के मुताबिक, तो ऑप्शन में दिया रहेगा शाह वलीउल्लाह। अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछता है कि wali dakni का मतलब जाय पैदाइश क्या है गुजराती मुहक्किकीन के मुताबिक, तो ऑप्शन में दिया रहेगा अहमदाबाद, तो आप लोग टिक कर दीजिएगा। या फिर इस तरह से भी क्वेश्चन पूछता है कि हैदराबादी उलमा के मुताबिक वली का पूरा नाम क्या है, तो सैयद वली सैयद वली मोहम्मद ऑप्शन में दिया रहेगा, तो उसको टिक कर दीजिएगा। अगर जाय पैदाइश पूछेगा तो औरंगाबाद, हैदराबादी उलमा के मुताबिक wali dakni की पैदाइश कहाँ हुई? औरंगाबाद। और ये सही है, जो हैदराबादी लोग बताए ना वही लोग सही बताएं। और ऐसा माना जाता है कि wali dakni का पूरा नाम जो है वो सैयद वली मोहम्मद ही है, ना कि शाह वलीउल्लाह। wali dakni का पूरा नाम सैयद वली मोहम्मद, याद रखिएगा। और जाय पैदाइश भी जो है ना वो औरंगाबाद ही में हुई थी, ना कि अहमदाबाद में, ठीक, याद रखिएगा। हैदराबादी लोगों से मालूम चला कि इनकी पैदाइश औरंगाबाद में हुई और ये सही है, ये औरंगाबाद में ही पैदा हुए थे, ठीक। और इनकी मौत सत्रह सौ सात ईस्वी में हुई थी, ये भी सही है, ठीक है। लेकिन मुख्तलिफ मुहक्किकीन जो है ना, मतलब अलग अलग जो रिसर्चर है वो लोग भी यही बताएं कि wali dakni का पूरा नाम सैयद वली मोहम्मद और जाय पैदाइश औरंगाबाद है, यानी कि सही यही है आप लोगों का, ठीक। सैयद वली मोहम्मद इनका पूरा नाम औरंगाबाद, ये याद रखिएगा, ठीक। और आगे बढ़िए, तज़किरा गुलशन गुफ्तार के मुताबिक वली ने हज बैतुल्लाह किए और मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत भी की थी। wali dakni जो है ना वो हज भी किए थे, हज बैतुल्लाह और मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत भी की थी, ठीक है। ये किसके मुताबिक मालूम चला? तो तज़किरा गुलशन गुफ्तार के द्वारा, ये भी याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में हो सकता है कि पूछ दे, ठीक है। और wali dakni जो है ना उनका ज़ुबान था, मतलब वो जिस भाषा में लिखते थे वो था दकनी ज़ुबान, याद रखिएगा, दकनी भाषा, ठीक है। आगे बढ़िए, डॉक्टर जमील जालबी ने अपने तहकीक के मुताबिक बताया कि वली सत्रह सौ बीस ईस्वी तक ज़िंदा थे। डॉक्टर जमील जाल जालबी ने अपने रिसर्च के मुताबिक, अपने रिसर्च के हिसाब से बताया कि वली जो है ना, wali dakni, वो सत्रह सौ बीस ईस्वी तक ज़िंदा थे, ठीक है। और उसके बाद से वली के जो शागिर्द थे, शागिर्द यहाँ पर दाल छूट गया है, हाँ, तो वली के जो शागिर्द थे यानी कि स्टूडेंट, क्या नाम था? सनाउल्लाह। wali dakni के स्टूडेंट शागिर्द का क्या नाम है? सनाउल्लाह। तो ये जो सनाउल्लाह थे ना वो अपने टीचर यानी कि wali dakni के wali dakni पर दीवाने वली लिखे थे सत्रह सौ पच्चीस में, और उस वक्त उसमें ये wali dakni को मरहूम बताए थे, यानी कि मरहूम wali dakni. इससे मालूम चलता है कि सत्रह सौ पच्चीस तक जो है ना wali dakni की मौत हो चुकी थी। तो इससे हिसाब इसके हिसाब से हम लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सत्रह सौ बीस से लेकर सत्रह सौ पच्चीस के मतलब सत्रह सौ बीस से सत्रह सौ पच्चीस के बीच में ही जो है ना wali dakni की मौत हुई होगी। इसे हम लोग को ये अंदाज़ा मतलब लगा सकते हैं हम लोग, लेकिन सही क्या है वो ये है सत्रह सौ सात में ही जो है ना wali dakni की मौत हुई, ये सही माना जाता है, ठीक। ये तो मतलब एक तरह से हम लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं ये, और आप बोल सकते हैं डॉक्टर जमील जालिबरी मतलब ये अपने रिसर्च से साबित भी किए थे कि wali dakni जो है ना सत्रह सौ बीस तक ज़िंदा थे, लेकिन अब जो सही माना जाता है हम लोग उसी को सही मानेंगे। अगर ऑप्शन में सत्रह सौ सात दिया रहेगा तो आप लोग यही टिक कर दीजिएगा, ठीक।
तो चलिए आगे बढ़िए। अपने दोस्त सैयद अबुल मुआली के साथ दिल्ली का सफ़र किए। wali dakni जो है ना अपने दोस्त के साथ, क्या नाम है, सैयद अबुल मुआली के साथ ये दिल्ली गए थे, दिल्ली का सफ़र किए और शाह सादुल्लाह गुलशन से भी उनकी मुलाकात हुई थी। शाह सादुल्लाह गुलशन से भी मुलाकात हुई थी wali dakni की, ये भी याद रखिएगा। और वली ने शुमाल हिंदुस्तान के शुअरा को रेख्तागोई की तरफ राग़ब किया है, याद रखिएगा। ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है कि वली ने शुमाल हिंदुस्तान के शुअरा को किस तरह किसके तरफ राग़ब किया है, ठीक, तो वो है रेख्तागोई की तरफ। ठीक, तो ये हो गया आप लोगों का wali dakni के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों के बुक में दिया गया था। अब चलिए मैं आप लोगों को इन दोनों गज़ल को एक एक करके पढ़कर और तशरीह कर देती हूँ। ठीक, तो सबसे पहले मैं जो पहली गज़ल है वो पढ़कर और उसका तशरीह करती हूँ, फिर मैं दूसरी गज़ल यानी कि चैप्टर नंबर थर्टी फाइव को पढ़ूँगी। ठीक, तो चैप्टर नंबर थर्टी फोर देखिए, पहली गज़ल की शुरुआत में लिखे हैं wali dakni, agar bahar aps ke ghar su मोहन या कदम निकले, तमाशा देखने उसका हर एक सीना सु गम निकले। यहाँ पर बोल रहे हैं wali dakni, मोहन जो है ना ये अपने महबूब को बोले हैं जिससे ये मोहब्बत करते हैं। ठीक है, तो बोल रहे हैं wali dakni कि अगर मेरी जो महबूब है वो घर से एक कदम बाहर निकल जाए ना तो तमाशा देखने उसका हर एक सीना सुगम लिखे, यानी कि जब मेरी महबूब एक कदम घर से बाहर निकल जाए तो जितने भी लोग हैं वो भीड़ लगा दे उसको देखने के लिए, इतनी ज़्यादा मेरी महबूब जो है ना खूबसूरत है। ठीक, उसको चेहरे को देखने के लिए पूरी भीड़ लग जाए, लोग इकट्ठा हो जाए और लोगों के सीनों से जो गम है, दर्द है, वो भी निकल आए मेरे महबूब को देखने के लिए, मेरी महबूब इतना ज़्यादा खूबसूरत है। ठीक, तेरे मुख के गुलिस्तां की अगर हूरों में शोहरत हो तो हर एक मस्त होकर छोड़ गुलजार इरम निकले। यहाँ पर बोल रहे हैं wali dakni कि अगर मेरे महबूब के चेहरे की खूबसूरती का जिक्र हूरों के, जन्नत के हूरों के पास भी पहुंच जाए ना, तो हूरों भी जो है ना वो मस्त होकर और जन्नत को छोड़कर बाहर निकल आए मेरे महबूब को देखने के लिए, मतलब उनके अंदर भी जलन पैदा हो जाए। ठीक, देखिए वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत होती हैं हूरें, जो जन्नत की हूरें होती हैं। ठीक है, तो मतलब अगर मेरे महबूब के चेहरे की खूबसूरती की जो चर्चा है अगर जन्नत के हूरों तक पहुंच जाए तो हूरें भी जो है ना वो जन्नत को छोड़कर और बाहर चली आए मेरे महबूब को देखने के लिए। अगर ए रश्क ची जावे तू करने सैर मुल्क ची, तो हर देवल सु इस्तकबाल को तेरे सनम निकले। यहाँ पर जो है ना बहुत ही पुराने पुराने लफ्ज़ों का यूज़ किए हैं wali dakni, बहुत पुराने पुराने उर्दू के लफ्ज़ों का, आप लोगों को समझ में भी नहीं आ रहा होगा, मैं समझाती हूँ। देखिए यहाँ पर wali dakni जो है ना वो बोल रहे हैं कि ए मेरे रश्क ची, यानी कि ए मेरी महबूब, अगर तू दूसरे मुल्क में सैर करने के लिए जाए या फिर दूसरी जगह घूमने के लिए जाए तो हर देवल सु इस्तकबाल को तेरे सनम निकले। जो पत्थर की मूर्तें हैं वो भी तो इतनी ज़्यादा खूबसूरत है कि पत्थर की मूर्तें भी जो है ना तेरे सामने खड़ी हो जाए और तेरा इस्तकबाल करे, इतनी ज़्यादा तो खूबसूरत है। फज्र के वक्त गर दिलबर चले हम्माम के जानिब, तो ज्यों सूरज हर एक के दिल सू यक चश्मा गरम निकले। यहाँ पर बोल रहे हैं wali dakni कि फज्र के वक्त यानी कि सुबह के वक्त अगर मेरी जो महबूब है वो हम्माम के हम्माम के जानिब चले यानी कि नहाने के लिए जाए तो रास्ते में जितने भी लोग हैं वो देख कर दंग रह जाएँ, तंग रह जाए, दंग रह जाए, ठीक है। और उनके मतलब दिल में जो है ना एक शोला भड़क उठे, वो देखकर दंग रह जाए कि कोई इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है। जब मेरी महबूब जो है ना फज्र के वक्त, सुबह के वक्त नहाने के लिए रास्ते से होकर जाए तो रास्ते में जितने भी लोग हैं वो देखकर दंग और तंग रह जाते हैं कि मतलब कोई इतना ज़्यादा खूबसूरत कैसे हो सकता है, और उनके दिल में एक शोला भड़क उठता है, ठीक है। और वली सौदा ज़दा दिल की हकीकत गर सकूँ लिखना तो दीवाना हो सानी कल पग में बाहर यक रकम निकले। यहाँ पर बोल रहे हैं wali dakni, ये लास्ट लाइन है और अपना तखल्लुस वली यूज़ किए हैं, ठीक है। बोल रहे हैं कि वली अगर तुझे दीवानगी की हकीकत के बारे में लिखना है ना, अगर तुझे दीवानगी के बारे में लिखना है तो तुम मेरे बारे में लिखना, क्योंकि मुझसे बड़ा दीवाना और कौन हो सकता है, ठीक। तो ये बोल रहे हैं। ये यहाँ पर हो गया आप लोगों का पहली जो है ना गज़ल कंप्लीट। अब मैं स्टार्ट करती हूँ दूसरी गज़ल जो कि चैप्टर नंबर थर्टी फाइव है। देखिए दूसरी गज़ल के शुरुआत में wali dakni लिखे हैं कि कूचे यार ऐन काशी है, जोगिए दिल वहाँ का बासी है। यहाँ पर जो है ना कूचे यार कहते हैं महबूब की गली को, तो यहाँ पर wali dakni कह रहे हैं कि मेरी जो महबूब है, मेरी महबूब की गली जो है ना ऐन काशी है, यानी कि काशी के समान है। काशी एक धार्मिक स्थल है, धार्मिक जगह है जहाँ पर लोग जाना पसंद करते हैं, ठीक है। काशी और मथुरा आप लोग जानते ही होंगे, ठीक है। तो उसी तरह जो है ना मेरी महबूब की गली जो है, गली वो मेरे लिए काशी के समान है, मैं वहाँ पर जाना पसंद पसंद करता हूँ। और जोगी दिल यानी कि ये मेरा जो दिल है जो जोगी बन चुका है सिर्फ वहीं का बासी है, यानी कि मेरी महबूब की जो गली है सिर्फ वहीं पर रहना पसंद करता है, वहीं का बासिंदा है। मेरी जो मेरा जो दिल है मेरे महबूब की गली का बासी है, मतलब वहीं पर रहना पसंद करता है। मैं जहाँ पर भी रहूँ मेरा जो दिल है सिर्फ मेरे महबूब की गली में ही लगता है, ठीक। तो मेरा जो दिल है वो मेरे महबूब की गली का बासी है। पी के बैराग की उदासी सू दिल पे मेरा सदा उदासी है। यहाँ पर wali dakni बोल रहे हैं कि पी के बैराग की उदासी यानी कि जुदाई की उदासी पीकर मेरे दिल पर सदा के लिए उदासी छा गई है। मतलब जुदाई को याद करके जो है ना मेरे दिल पर हमेशा के लिए, सदा के लिए उदासी छा गई है। ऐ सनम तुझ जबी ऊपर ये खाल हिंदू हरिद्वार बासी है। यहाँ पर जो है ना wali dakni अपने महबूब को बोल रहे हैं कि ऐ सनम तेरे चेहरे की खूबसूरती और तेरे शरीर की बनावट, मतलब तेरी जो बदन है और तेरा जो चेहरा है इसकी खूबसूरती जो है ना इतना पाक और साफ़ है जो कि हिंदुए हरिद्वार हरिद्वार के समान है। जिस तरह हरिद्वार में धार्मिक स्थल होता है, पाक पाक साफ जगह होता है, ठीक, धार्मिक जगह होता है, उसी तरह तेरा जो चेहरा है, तेरा जो बदन है वो पाक और साफ़ है, तेरी खूबसूरती की कोई मिसाल ही नहीं है। जुल्फ़ तेरी है मौज जमुना की, तिल नज़ुक उसकी ज्यों सनासी है। बोल रहे हैं कि जुल्फ़, अपने महबूब को बोल रहे हैं कि तेरी जो जुल्फ़ है, तेरी जो बाल हैं वो जमुना के लहरों के समान है, मतलब जमुना की मौज के समान है। तिल नज़ुक उसकी ज्यों सनासी है, और तेरे चेहरे पर जो तिल है वो सन्यासी के समान है, ठीक। और तेरी जो जुल्फ़ है, तेरी जो बाल है वो जमुना की मौज की तरह है। या सह जुल्फ़ तो जखंदा पर नागनी ज्यों कुएँ पे प्यासी है। यहाँ पर जो है ना बोल रहे हैं कि अपने महबूब को ही बोल रहे हैं कि तेरी जो जुल्फ़ है जो कमर तक लटकी हुई है, ऐसा लग रहा है कि जैसे कि कोई प्यासी नागिन हो जो कि कुएं के पास गई हुई हो, वैसे मतलब तेरी जो जुल्फ़ है जो कमर तक लटकी हुई है, मोटा घना घना, ऐसा लग रहा है कि कोई प्यासी नागिन हो। नागिन आप लोग समझते हैं ना, नाग नागिन, ठीक, तो प्यासी नागिन हो, इच्छाधारी नागिन, और वो क्या की हो, कुएं के पास गई हो, ठीक, वैसा तेरे जुल्फ़ है। जिसकी गुफ्तार में नहीं है मज़ा, सुखन उसका ताम बासी है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि जिसकी गुफ्तार में नहीं हो मज़ा, जिसकी बातचीत में कोई मज़ा नहीं हो, ठीक, उसको बात करने का तरीका नहीं मालूम हो, सलीका नहीं मालूम हो, कभी भी कुछ भी बोल दे, कब क्या बोलना चाहिए क्या नहीं बोलना चाहिए, उसको बात करने का सलीका और तरीका नहीं मालूम हो ना, तो उसका जो बातचीत है वो बासी भोजन के समान है। यानी कि दो तीन दिन का जिस तरह बा, बासी खाना हो जाता है, बसा जाता है, ठीक, महक जाता है, उसी तरह उस इंसान का बातचीत लगता है। मतलब बातचीत करें तो आप लोगों के पास सलीका होना चाहिए, तरीका होना चाहिए, तब ना लोगों को मज़ा आएगा। जब बातचीत करने का आपके पास तरीका नहीं है, कभी भी कुछ भी बोल दे बिना कुछ सोचे समझे, ठीक, तो वो जो आपकी बातचीत है वो बासी भोजन के समान है, ठीक है। ए वली जो लिबास तन पे रखा है, आशिका के नाजुक लिबासी है। बोल रहे हैं यहाँ पर अपने आप को wali dakni कि ए वली जो लिबास तन पर रखा है, यानी कि जो तुम कपड़े पहने हो, जो लिबास तन पर रखे हो, आशिका के नाजुक लिबासी है, यानी कि वो आशिका के नाजुक लिबासी है, यानी कि तुम आशिक बन चुके हैं, तुम आशिक की लिबास जो है पहने हुए हो, यानी कि तुम सर से लेकर पैर तक आशिक बन चुके हैं। आशिका की लिबास यानी कि आशिकी का लिबास कपड़ा तुम पहन लियो, आशिकी ओढ़ लिए हो तुम, ठीक, तुम पूरी तरीके से क्या बन गए हो, आशिक बन गए हो, ठीक। तो ये आप लोग का लास्ट लाइन था और यहाँ पर होती है आप लोग की दूसरी गज़ल कंप्लीट और चैप्टर नंबर थर्टी फाइव। तो यहाँ पर हो गया आप लोगों का दोनों chapter, chapter number thirty four और चैप्टर नंबर थर्टी फाइव complete. मुसन्निफ़ के बारे में भी जान गए। तो कोई भी कंफ्यूजन हो इन दोनों चैप्टर से रिलेटेड या फिर मुसन्निफ़ से रिलेटेड, आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई, समझ में आया और आप लोग को ये चैप्टर कैसा लगा पढ़कर, जानकर, समझकर, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दें और चारों तरफ शेयर कर दें, अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर नए आए हैं, तो मेरे वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन आप लोग को दिख रहा होगा, उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, यानी कि क्लिक करके बेल आइकन यानी कि घंटी को दबा लें। उससे होगा ये कि आप हमारे इस चैनल का एक सदस्य, एक मेंबर बन जाएंगे और आप इस चैनल के साथ जुड़कर अपनी प्रिपरेशन, अपनी तैयारी ज़बरदस्त तरीके से करके अपना रिजल्ट the best ला सकते हैं, ठीक। तो जुड़िए हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन ज़रूर क्लिक कर ले। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।